हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर visual art history with nivi, जहां मिलती है आपको शिक्षा से संबंधित समस्त जानकारी। और आज का जो टॉपिक है ये कोई आपके पास सिलेबस लेके मैं नहीं आई हूँ, कोई प्रश्न लेके नहीं आई हूँ, लेकिन हाँ, सफलता को प्राप्त करने का एक रास्ता जो है, जो आपके पेपर को हल करने के बाद मिलता है या जो पेपर को हल करने के रास्ते से गुजरता है, और वहाँ अक्सर आपसे कई बार गलतियाँ हो जाती हैं, आपसे कई लोगों से हो जाती हैं मैम आप क्या बता रहे हो कि मेरा तो अनुभव है, लेकिन हाँ ठीक है जिनका अनुभव है, बाकी बहुत से लोग ऐसे होते हैं हॉल से निकलते हुए, मैंने जिनको सुना है परीक्षा हॉल से निकले और कह रहे हैं कि क्वेश्चन तो बाद में, बाद के क्वेश्चन बहुत सरल सरल थे, लेकिन वो मुझे आते भी थे और मैं सॉल्व नहीं कर पाया या या मैं उन्हें अटेंड नहीं कर पाया, मेरे पास टाइम नहीं बचा। कई बार कहते हैं कि कुछ क्वेश्चन क्वेश्चंस ऐसे थे जो मुझे बिल्कुल नहीं आते थे और मैंने उधर ही सारा टाइम लगा दिया है। तो इन सभी को आप कैसे अपने समय का मैनेजमेंट सही करें, कैसे आप सारे प्रश्न अटेंड कर लें जो आपको आते हों, और कैसे आप अपने पेपर को सही तरीके से हल करें, किस तरीके से गोले भरें कि सही हों। अब गोले की बात करूं तो बहुत से लोग कहेंगे कि मैम गोले भरना, मैं एक प्रतियोगी परीक्षा देने जा रहा हूं, मैं एक सरकारी जॉब में जा रहा हूं तो मुझे गोले भरने नहीं आएंगे। तो कई लोगों से ऐसा होता है कि वहाँ पर नर्वसनेस के कारण या कैसे भी गोले भरने के तरीके गलत हो जाते हैं, या गोले गलत हो गए, या ये सर्कल्स जो हैं कैसे भरे उन्होंने, उन्हें लगता है मैंने सही भरे पर वो गलत हो जाते हैं। तो इन सभी को मैं आज की वीडियो में आपको बताऊंगी, आप बने रहिए हमारे साथ। कोशिश करूंगी कि आपकी सारी समस्याओं का जो पेपर देते समय आती हैं उनका निदान कर सकूं। तो सबसे पहली बात और सबसे पहली समस्या ये आती है कि आपके टाइम का मैनेजमेंट कैसे किया जाए कि हमें एक प्रश्न पर ज़्यादा से ज़्यादा एक मिनट मिलता है, तो उसको हम कैसे मैनेज करें कि हमारे पेपर जो है, हमारा पेपर सही हो। तो पेपर सॉल्व करने का सबसे पहला तरीका या सबसे सरल तरीका जो मुझे लगता है, जैसे मैंने किया और सफलता भी प्राप्त की, फर्स्ट अटैम्प्ट में net क्लियर किया। चलिए और इसके आगे भी, तो सबसे पहली बात, सबसे पहला तरीका है, आपको सबसे पहले ध्यान रखना है कि किसी भी परीक्षा में तीन तरीके के प्रश्न आते हैं। एक तो आते हैं सरल। सरल मतलब वो प्रश्न है जो हर किसी को लगभग आते होंगे, जो परीक्षा में बैठ रहा है। कुछ क्वेश्चन ऐसे होंगे जो सभी को आते हैं। दूसरे हैं मध्यम, जो आपको आते हैं या जिसने थोड़ा ढंग से पढ़ाई की है। हर व्यक्ति ढंग से पढ़ाई करता है, लेकिन हो सकता है कि एक को आते हो दूसरे को ना आते हो। और तीसरे होते हैं कठिन। कौन से होते हैं? कठिन। तो अब यहाँ क्या करना है, अगर एक कहावत है, अगर आपका एक सरल प्रश्न छूटता है तो आपको सफलता से चार कदम पीछे ले जाता है, क्योंकि सरल क्वेश्चन तो लगभग सबने अटेंड किए हैं और वो आपके छूट गए, और वो भी सरल क्वेश्चन है जो आपको आते हैं। ठीक है, तो अब क्या करना है कि आपको कुछ ऐसा करना है कि सरल आपका छूटे ना और आप कठिन और मध्यम को भी साथ में ले लें, तो तब आप सफलता को प्राप्त कर पाएंगे। इसके लिए आपको सबसे ज़रूरी है टाइम मैनेजमेंट। पेपर में तीन तीन टाइप के क्वेश्चन होंगे, जो कठिन वाले क्वेश्चन होंगे, जो हार्ड लेवल के क्वेश्चन होंगे, कुछ प्रश्न ऐसे होंगे जो किसी को भी नहीं आते होंगे, है ना, या आपको आते तो किसी और को नहीं आती, या जो कोई प्रश्न किसी और को आता वो आपको नहीं आता। मेरिट कुछ इस तरीके से ही बनेगी। तो अब क्या करना है, सबसे पहला मेथड जो आपको अपनाना है वो आपको एबीसी मेथड अपनाना है। पेपर हल करने के लिए सबसे सही तरीका मुझे यही लगता है और आई थिंक आप लोगों को भी सही लगेगा। क्या एबीसी फार्मूला, एबीसी फार्मूला। अब एबीसी फार्मूला क्या है, ये कोई तुक्का लगाने का फार्मूला नहीं है, याद रखिएगा मैम, एबीसी फार्मूला तुक्का लगाने का कोई फार्मूला नहीं है। चाहे आपका ऑनलाइन पेपर हो चाहे ऑफलाइन पेपर हो, सभी में ये फार्मूला काम करता है और इस तरीके से आप पेपर करोगे तो मेरा दावा है कि आप सफल ज़रूर होंगे अगर आपने सही ढंग से पढ़ा है और आपको क्वेश्चन के ज़्यादातर पेपर के प्रश्न आते हैं, ठीक है, और छूटने की समस्या है तो आपके पेपर के प्रश्न अब नहीं छूटने के। सबसे पहले आपको क्या करना है, आपके पेपर में मैंने बताया कि तीन तरीके के प्रश्न होंगे, तो क्या करना है, सबसे पहले मान लीजिए आपको प्रश्न नंबर एक आता है, ठीक है, एक आता है, इसको जब आप पढ़ोगे तो क्या होगा कि कोई भी पेपर, कोई भी प्रश्न आ रहा है आपके सामने, उसको कम से कम तीन बार पढ़ो। एक बार पढ़ा, आपको तुरंत ही इसका आंसर कौन गया कि इसका आंसर नंबर सी है, ठीक है, आपके दिमाग में आंसर आ गया इसका आंसर नंबर सी है, तो आपने पेपर पर, अगर पेपर जमा होने वाला नहीं है आपका, तो उस पर पेपर पर काम करने के लिए आपको दिया जाता है, उस पर छूट होती है। आपका ये पेपर है यहाँ, और यहाँ लिख रहा है, तो यहाँ आपको लिखा है ए बी सी डी, ये ऐसे ही लिखे रहते हैं। तो आपने अपने पेपर पर आपने देखा सी आंसर, इसका बुकलेट में पढ़ा, सी आंसर नंबर सही है, आपने सी को आपने टिक कर लिया है और यहाँ टिक कर दिया कि ये आपका हो गया, ठीक है। सी को चाहे गोला कर लिया या टिक कर लिया, जो भी किया, क्वेश्चन नंबर एक का आपको सी आता है। अब ठीक इसके बाद दूसरा आ गया बी नंबर का क्वेश्चन, दूसरे नंबर का क्वेश्चन आपको नहीं आता या आपको आता है, दूसरे नंबर का क्वेश्चन जो आपको आता है, मैं वैसे ही फॉर्मूला बता रही हूँ आपको। दूसरा क्वेश्चन आपको आता है पर क्या है कि आपको वो याद नहीं है उस समय, या आप डाउट में है दो कि बी होगा या सी होगा, बी होगा या सी होगा, तो आप क्या करेंगे, इसको इतना यहाँ ध्यान अभी नहीं लगाने की ज़रूरत, इसको गोला किया और आगे बढ़ जाएंगे। इसने लिया आधा मिनट टाइम, मैक्सिमम आधा मिनट मिनट लिया, क्योंकि ये आपको बहुत अच्छे तरीके से आता था।
इसको अभी आपने टाइम ही नहीं दिया है, एक बार पढ़ा है और इसको सर्कल करके छोड़ दिया है। अब तीसरे नंबर पर आपको ये क्वेश्चन बिल्कुल नहीं आता। हालांकि ऐसा नहीं होगा कि आपको ऐसे लगातार मिले, ऐसे भी हो सकता है एक दो तीन आते हैं, चौथा नहीं आता, बिल्कुल नहीं आता, पांचवें में आपको डाउट है, या दो क्वेश्चन तीन क्वेश्चन ऐसे हैं जो आपको आते हैं या आगे नहीं आते। तो यहाँ पहले तो आपको घबराना नहीं है कि मान लो आपको लगातार तीन क्वेश्चन नहीं आते, आप घबरा गए, अरे पेपर बहुत टफ है, मुझे तो बिल्कुल नहीं आते। नहीं, हो सकता है आगे आपका दस क्वेश्चन ऐसे इंतजार कर रहे हो जो लगातार आपको आते हों, लेकिन अगर यहाँ घबरा गए तो आपका कॉन्फिडेंस लेवल घट जाएगा और आप पेपर में गड़बड़ी करने लगेंगे, आते हुए प्रश्नों को गलत करेंगे। इसका सही तरीका और सरल उपाय यही कि एक, एक आपको आता था, आपने इसको टिक कर लिया, दूसरा नहीं आता था, आपने इसको सर्कल बना के छोड़ दिया, डाउट था इसमें तो आपने सर्कल बना के छोड़ दिया, ये मध्यम वाला क्वेश्चन है। और तीसरा क्वेश्चन जो आपको नहीं आता है तो आपको इसमें तुक्का ही लगाना है, बिल्कुल नहीं आता, और हो सकता है कई बार आप बाद में इनको ये ध्यान में आ जाते हैं। तो आपको क्या करना है कि आगे बढ़ गए, हमको चौथा आता था, पांचवा आता था, छठे में फिर डाउट था, हमने गोला मारा, और आठवां हमें नहीं आता था, हमने क्रॉस लगाया, सातवां आता था, हमने फटाफट सातवें का क्वेश्चन नंबर एक टिक कर लिया है। अब यहाँ हमारे पास क्वेश्चन है, कितने हमने अटेंड किए हैं, तो एक दो तीन क्वेश्चन ऐसे थे जो हमने बिल्कुल प्योरली सॉल्व कर लिए हैं। ऐसे करके हम पूरे पेपर में आपके में चाहे सौ क्वेश्चन हो, चाहे डेढ़ सौ क्वेश्चन हो, चाहे एक सौ पच्चीस क्वेश्चन हो, जैसे आपके क्वेश्चंस हैं सब में आपने ये कर लिया है। ठीक है, अब क्या किया कि आपको एक नंबर आता था, क्लियर है, अब दूसरा राउंड लगा रहे हैं। हमारे क्लियर क्लियर वाले क्वेश्चन तो हमारे क्लियर हो गए, हमें आते थे, हमने सॉल्व कर लिए। अब हम सर्कल वाले पे आएंगे, है ना, जो हमने सर्कल कर रखे थे या ब्लॉक कर रखे थे, ये क्वेश्चन पे आएंगे हम। यहाँ हमने क्या किया, यहाँ विवेक लगाया, और हो सकता है आप इन प्रश्नों को हल करते करते ही आपके सब सबकॉन्शियस माइंड में ये क्वेश्चन चल रहे हैं और आपने इन्हें याद किया कि अच्छा इसका तो ये था, हो गया, सही है, ठीक है, हो गया। अब क्या करना है आपको कि ये क्लियर हो गया, इसका हमने यहाँ टिक कर दिया कि ये हो गया, और बी यहाँ आके दूसरे का बी हमने गोला कर लिया है कि या पेपर में हमने टिक कर लिया कि इसका आंसर नंबर बी होगा। अब क्रॉस सेकेंड नंबर में हमने सारे जो हमारे सर्कल्स थे जो हमने ब्लॉक कर रखे थे, इनको हमने क्या किया है, सारे क्लियर करते चले गए। ठीक है, छठे का डी हो गया, जो भी है अपना क्लियर हो गया। अब बचे क्रॉस वाले, हमारे वो क्वेश्चन नहीं छूटे हैं जो हमें हंड्रेड परसेंट आते थे, वो प्रश्न भी नहीं छूटे हैं जिनमें हमें डाउट था और अब क्लियर हो चुका है। तो अब बचे कौन से हैं जो हमें बिल्कुल नहीं आते हैं, जिन पर हमें माथा पच्ची करना है या हमें तुक्का ही लगाना है। तो अब तुक्का लगाने का एक तरीका कि आपने देखा एक इसमें एक सीरीज सी चलती है, कि ए बी सी डी या तीन ए तीन बी तीन सी, कुछ इस तरीके से चलती है। आपके सबसे ज़्यादा जहाँ पर क्वेश्चन सही है वहाँ पर देखो जाके सीरीज का मेथड क्या था और उस तरीके से लगा दो, या दो निष्कासित करो क्वेश्चन में से कि ये दो नहीं होंगे और दो में डाउट है उनमें से एक लगा दो। ठीक है, किसी भी प्रश्न पत्र में, किसी भी प्रश्न में दो ऑप्शन ऐसे होते हैं जो बिल्कुल निकालने वाले होते हैं, तो उस तरीके से आप निकाल सकते हो। अब यहाँ आपको जो आते थे वो भी हो गए हैं, जो डाउट में थे वो भी हो गए हैं, और जो नहीं आते थे वो भी आपके क्वेश्चन आपने सॉल्व कर लिए हैं। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ ध्यान रखनी है, अगर पेपर में माइनस मार्किंग है तो जो आपको बिल्कुल नहीं आते थे यहाँ आपको रिस्क नहीं लेना है। ठीक है, मान लिया आपने रिस्क लिया और आपको आते थे या आपके डाउट वाले भी बढ़िया क्लियर हो चुके थे और ये क्वेश्चन आपके नंबर खा गए, तो अगर माइनस मार्किंग है तो आपको क्रॉस वाले क्वेश्चन करने ही नहीं है, हो गई कहानी खत्म। अब क्या करना है कि ठीक है ये सब हो गया, मैम गोले भरने की बात, दो दूसरी बात, दूसरे नंबर की बात गोले या सर्कल भरना। तो गोले किस तरीके से भरे जाएं कि हमारे गलत ना हो। कई बार आपके बुकलेट पर राइट आंसर टिक है और यहाँ पर गलत हो गया है, तो उसके लिए कुछ लोग क्या करते हैं कि पूरे, पूरी बुकलेट जो पूरी जो क्वेश्चन सीट होती है, प्रश्न पत्र होता है, उसमें सब पहले टिक मार्क कर जाते हैं, बाद में गोले भरते हैं। तो उसमें भी कई बार ऐसा होता है कि आप तीन की जगह चार भर गए या चार की जगह तीन भर दिया, ऐसे कर देते हैं। तो जिनको ऐसे लगता है कि मैंने पूरा पेपर हल कर लिया है और अब गोले लास्ट में भर लूँगा, आधा घंटा बचा, पंद्रह मिनट बचा, भर लिया, हड़बड़ी में आपने गड़बड़ी कर दी, तो ये नहीं करिए तो ज़्यादा बेहतर है। बाकी ये आपकी सुविधा होती है। फिलहाल मैं इस तरीके से आपको प्रेफर करूँगी, मैं इस तरीके से कहूँगी कि मान लीजिए आपके पेपर में पाँच क्वेश्चन एक पेज पर हैं, ये आपका एक पेज है जिसमें आपके पाँच प्रश्न हैं, आपने पांचों प्रश्न पढ़े हैं, जिसमें से पहला आपको आता था, दूसरा नहीं आता था और तीसरा चौथा आता था, पांचवा बिल्कुल क्रॉस लगा रखा था आपने। तो अब यहाँ आपको तीन क्वेश्चन के गोले करने हैं। ओ एम आर यहाँ मिलाई बुकलेट के इस पेपर के इस कागज़ के इस पोर्शन के आपको क्वेश्चन, ये पांच क्वेश्चन आपने कर लिए हैं। आपको यहाँ ओ एम आर सीट पर आना है। आपने देखा पहले का सी था और यहाँ यही साथ में मैं सर्कल भरने का तरीका भी बताती हूँ। कुछ लोग क्या करते हैं, खाली बीच में गोला करके छोड़ देते हैं, ये गलत तरीका है। हालांकि अब तो ये छोटे-छोटे बच्चों का हाई स्कूल इंटर में भी ये आने लगा है, तो सभी को ये तरीका पता होना चाहिए, बच्चे भी ऐसा करते हैं, तो आपको ये नहीं करना है, ये गलत है। कुछ लोग क्रॉस लगाते चले जाते हैं कि बाद में ये सही करता जाऊँगा या करती जाऊँगी, तो ये भी गलत है। आपको करना क्या है कि आपका गोला सही परफेक्टली भरे, अंदर से बाहर की ओर न चलिए। हालांकि सबको लगभग पता होता है, लेकिन फिर भी मैं कहूँगी कि आप हमेशा बाहर की ओर से गोला भरिए।
अब क्या किया, फटाफट आपने अंदर की ओर पूरा गोला ब्लैक कर दिया, आपका आंसर लॉक हो चुका है। अब आप आगे बढ़ेंगे, ये आपको दूसरे का याद आ चुका था, जो ब्लॉक था नहीं है। अब यहाँ एक पे, पेपर पे एक पृष्ठ पे आपने ये किया है, अगर आपकी बुकलेट वाली है तो पूरे ऐसे ही करते चले जाइए कि ये छोड़ दिया, ये भी छोड़ दिया। तीसरे का आपको आता था, मान लीजिए बी था, तीसरे का आपने बी कर लिया है। तो इस तरीके से आपने पाँच क्वेश्चन कर लिए हैं और आपको पता है कि पाँच तक मैंने किया है, यहाँ हमें ऊपर नहीं जाना। अगला पृष्ठ खोलेंगे, छठा नंबर आएगा, छठे में हमें आता है तो हमने ब्लॉक इसको कर दिया है। अब एबीसी मेथड मतलब आपने अटेंड किया है, ब्लॉक किया है और क्रॉस कर दिया है, ठीक है। तो अटेंड सबसे पहले आपने अटेंड वाला पहले ही कर डाला है, जो ब्लॉक था इसको आपने विचार किया, एक मिनट इसने लिया, एक डेढ़ मिनट, क्योंकि जो आपके सब कॉन्शियस माइंड में होते हैं उन पर माइंड वर्क करता रहता है और वो क्लियर भी हो जाते हैं जब आप दोबारा सोचते हैं इन पर। और यहाँ आपने क्या किया था, क्रॉस वाला, तो आपने तुक्का मार दिया है कि आपने लास्ट में कर लिया है। अब यही क्वेश्चन करते हैं कि मैम अगर ऑनलाइन है तो मैं कैसे करूँगा, तो ऑनलाइन में आपको क्या करना है कि आपको ऑनलाइन पेपर देते समय एक पेपर और पेन दिया जाता है वहाँ पर, जहाँ आप पेपर देने जाएंगे तो आपको वहाँ पर जैसे आपको तीसरे नंबर का क्वेश्चन नहीं आता था तो बिल्कुल नहीं आता था, आपको सर्कल भी नहीं करना था, क्रॉस करना था, तो आपने लिख दिया तीन नंबर का प्रश्न क्रॉस, ठीक है। फिर आगे बढ़ गए, छः नंबर सर्कल है, ठीक है। अब ये आपको याद है कि ये हमने विचार के लिए छोड़ा था, ये क्रॉस है, ये बिल्कुल नहीं आता था। अगर यहीं पर आपको दिया है कि एक पैराग्राफ या एक आ, हम कह सकते हैं पोर्शन करने के बाद, लॉक करने के बाद ही आगे बढ़ पाओगे, तो आपने ये पूरा पोर्शन सॉल्व किया और यहाँ पर ये लगा रखे थे, ठीक है, जो भी थे। अब उसी पोर्शन में हम वापस गए हैं और जो हमारा हमने ये ब्लॉक कर रखा था इसको देखा, क्या किया कि हाँ ठीक है, ये हमारा हो गया। फिर क्रॉस पर विचार किया, हो गया। अब जो बिल्कुल क्रॉस नहीं ही आ रहा है उसको छोड़ा, फिर हमने वो पोर्शन लॉक किया और आगे बढ़ गए। तो इस तरीके से आप ऑनलाइन में भी इस मेथड को अप्लाई कर सकते हो। गोले आप इस तरीके से भरिए और हमेशा पानी की बोतल साथ में रखिए, क्योंकि पानी आपके दिमाग को थोड़ा सा शांत कर देता है। और कभी भी आप धैर्य ना खोइए पेपर में, पेपर जब भी देने जा रहे हैं कि अरे एक गलत हो गया तो दूसरा, एक गलत हुआ है, चार आप सही करने की पावर रख रहे हो तो ठीक है, एक गलत हो गया, वहाँ अफसोस करने से बेहतर है ये ध्यान दो कि अगले मेरे गलत ना हो। तो इस तरीके से आप अगर पेपर देंगे तो आशा करती हूँ कि आप ज़रूर सफल होंगे, आप ज़रूर सफलता को प्राप्त करेंगे, कहीं पर भी गलतियां नहीं करेंगे। और सबसे पहले आप ऊपर जो आपकी जानकारी होती है, आपका नाम, जन्म तिथि, दिनांक, ये सब चीज़ें बहुत ही सावधानी से भरिए, बिल्कुल लापरवाही न करिए और बिना डरे इत्मीनान से देख लीजिए कि जन्म तिथि मांग रहा है या आपकी परीक्षा की तिथि मांग रहा है। ये सारी चीज़ें देख के आपने अपना पूरा डिटेल भर लिया है, आपने पूरा पेपर सॉल्व कर लिया है। अब लास्ट में क्या करना है, आपको फिर से एक बार ओ एम आर को चेक कर लेना है कि कोई भी क्वेश्चन ऐसा तो नहीं कि मान लिया आपने क्रॉस करके छोड़ दिया था, आपको याद ही नहीं था, तो यहाँ देखा कि अच्छा ये पाँच नंबर का क्वेश्चन मेरा छूटा हुआ है, तो हमने यहाँ देखा पाँच नंबर क्वेश्चन क्या था, अगर आपने सर्कल करके छोड़ा था ये ऐसे, तो आपने उस पर विचार किया और यहाँ आपने इसको ब्लॉक कर दिया है, इसको लॉक कर दिया। या आपको नहीं आता था, क्रॉस कर रखा था, तो आप लास्ट में चलते चलते कोई भी उस पर तुक्का मार दिए। तो इस तरीके से अगर आप पेपर देंगे तो सफलता ज़रूर मिलेगी। मैं यही कामना करती हूँ और आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर वीडियो लाइक, अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आशा करती हूँ कि ये वीडियो आपकी परीक्षाओं में सहयोगी साबित होगी। Thanks for watching.